हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोशन है और आज हम कुछ डिफरेंट तरीके का nasta बनाएंगे। आज हम लोग बनाएंगे मिक्स दाल मेंदू वड़ा मसाला। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल में डेढ़ कटोरी बिगर छिलके वाली उड़द की दाल लेंगे। उसी कटोरी से आधी कटोरी चने की दाल, आधी कटोरी मसूर की दाल लेंगे और आधी कटोरी से थोड़ी ज़्यादा हम चावल लेंगे। कोई से भी चावल आप ले सकते हैं। इसमें आपको गर्म पानी डालना है भर के और कम से कम इसे 10 से 15 मिनट तक छोड़ दीजिए। उसके बाद हम इसे मिक्सर जार में एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। ज़रूरत पड़ने पे आप थोड़ा सा पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये देखिए कैसा दरदरा मैंने पेस्ट बनाया है, ये देखिए। अब इसमें हम लगभग आधा चम्मच मैंने नमक डाल दिया है। अब इसे आपको 3 से 4 मिनट तक ऐसे फेंटना है। फिर अब हमें इसे कोई रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट मैं अपने हाथों में थोड़ा पानी लगाऊंगा और छोटे-छोटे बॉल्स ऐसे उठाने हैं और सीधे आपको मीडियम फ्लेम पे ऑयल गरम करना है और इसमें डाल देने हैं एक-एक करके। जैसे वड़े निकालते हैं ना छोटे वाले, वैसे ही निकालने हैं। और हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे, अ, डीप फ्राई करेंगे, छान लेंगे। जब ऐसा कलर आ जाए तब हम इसे निकाल के साइड में रख लेंगे। अब एक मिक्सर जार में 3 टमाटर रफली कट किए हुए डालेंगे। अगर आपको कलर ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ी कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। ये देखिए मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब एक कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है, 2 टेबल स्पून के लगभग ऑयल लिया है। थोड़े से करी पत्ता इसमें डालेंगे, 2 प्याज चॉप किए हुए डालेंगे इसमें और इसे आपको 1 से 2 मिनट तक भूनना है, ज़्यादा कोई ब्राउन वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर हम इसमें जो हमने जो पेस्ट बनाया था वो ऐड कर देंगे। अब उसी जार में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, ये इसमें ऐड कर देना है। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक भी आपको अभी डालना है, ये वीडियो में रिकॉर्ड नहीं हुआ है इसलिए नहीं दिखा है। अब इसे हमको 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद हमने जो वड़े फ्राई किए थे वो डाल देंगे। अब आपको लगभग 1 मिनट तक पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। इसके ऊपर थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और लीजिए तैयार है हमारा एकदम झटपट सा nasta. और जल्दी से अब इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। उम्मीद करता हूँ कि रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा ही गजब की पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मतलब अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्लीज़ दबा दिया करो यार, वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी, चक दे फटे। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो।